Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको तीन से चार साल तक की बेबी के लिए बहुत ही प्यारा सा ट्राउज़र बनाना सिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं, जिसके लिए हमने ये कपड़ा लिया है। इसकी लेंथ हमें 24 इंच रखनी है इस तरीके से, और जितना भी अर्ज़ में ये कपड़ा होता है इतना ही अर्ज़ का हम मोड़ कर इसकी चार तह कर लेते हैं। दो हमने कर ली है, दो और कर लेते हैं। अब इसकी यहाँ से ऊपर की साइड से चौड़ाई हमें एट इंच रखनी है। ये देखिए, एट इंच की हमें इस तरीके से इसकी चौड़ाई रखनी है। और टेन इंच की एक बार और हम बता देते हैं फ्रेंड्स आपको, एट इंच की इसकी इस तरीके से चौड़ाई रखनी है हमें। और लेंथ में आसन इसका हमें टेन इंच रखना है। ये देखिए, टेन इंच का इसका आसन रखना है। अब हम यहाँ से जहाँ तक हमने आसन का निशान लगाया है उसके बाद टू इंच और एक्स्ट्रा ले लेते हैं, आसन को बढ़ा लेते हैं। सिर्फ हमें यहाँ से टू इंच पर निशान लगा लेना है। ये देखिए, हमने इस तरीके से इस पर निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ से इसकी मोहरी पर निशान लगाते हैं। मोहरी हमें फाइव इंच की रखनी है। इसकी फाइव इंच से मोहरी ज़्यादा नहीं रखनी है, नहीं तो ये बेबी की लूज़ हो जाएगी। ये देखिए, अब जो हमने ऊपर का आसन का निशान लगाया है इस मोहरी को हम इस निशान से मिला देते हैं। ये देखिए, हमने मोहरी मिला दी है इससे। अब हम यहाँ से आसन की गोलाई कर देते हैं ऊपर की साइड से। इसकी आसन की हमें ऐसे गोलाई कर देनी है। अब अंदर की तरफ को इसका आधा इंच एक्स्ट्रा ले लेते हैं कपड़ा अंदर की तरफ को, और इसमें हमें हल्की सी गोलाई करनी है नीचे के हिस्से में ट्राउज़र के, और इसको मोहरी से मिला देना है। सिर्फ बीच बीच के हिस्से में हमें गोलाई करनी है, नीचे की तरफ से हमें इसको फाइव इंच का ही रखना है, मोहरी में मिला देना है। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा कटिंग हो गया है ट्राउज़र। अब हम इसमें डिज़ाइन डालने के लिए इस पर निशान लगाते हैं। जितना भी हमारा ये हिस्सा है हमें इसको बिल्कुल बीच से निशान लगा लेना है यहाँ से, और मोहरी में से भी हमें बिल्कुल बीच से निशान लगा लेना है इसका। ये देखिए, ऐसे हमें मोहरी में भी निशान लगा देना है। अब इस पर पूरी लंबाई में हम निशान लगा लेते हैं।
ये देखिए, इसका लंबाई में भी निशान लग गया है। अब हमें यहाँ से इसको अलग-अलग करना, कर लेना है। हमें सिर्फ इसके एक हिस्से को काटना है, दूसरा हिस्सा हमें जुड़ा हुआ ही रखना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सिर्फ एक साइड से काटा है दोनों पीस अपने, एक साइड से हमने जुड़ा हुआ रख दिया है। अब हम मिलाकर इसको इसके ऊपर रख लेते हैं। ये देखिए, हमने इसको इसके ऊपर मिलाकर रख दिया है। अब हमें यहाँ से वन एंड हाफ इंच पर, बिल्कुल कॉर्नर में से वन एंड हाफ इंच पर निशान लगा लेना है और इसमें गोलाई कर देनी है। ऊपर से कम लेते हैं हम और नीचे से भी कम लेते हैं और बीच में से वन एंड हाफ इंच लेते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमें इसमें गोलाई कर देनी है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत सा ट्राउज़र बेबी के लिए बनकर तैयार हो जाता है। आप किसी भी टॉप के साथ इसको पहना सकते हैं। अब ये देखिए, हमारा ये डिज़ाइन इस तरीके से आ गया है। अब ये हमने फ्रिल ले ली है थ्री इंच की। हमें तीन पट्टियाँ ले लेनी है पूरे अर्ज़ की। देखिए, हमने ये थ्री इंच की काट ली है। हमें तीन पट्टियाँ लेनी है, दो पूरी लंबाई में हमारी लगेंगी और एक में से हाफ हाफ आधे हिस्से में हमारी पट्टियाँ लगेंगी। अट्ठारह इंच की हम ट्राउज़र के लिए लास्टिक ले लेते हैं ऊपर की तरफ लगाने के लिए नेफे में। अब ये देखिए, ये हमारी जो हमने फ्रिल की पट्टी काटी हुई है उस पट्टी को हम मिलाकर डबल कर लेते हैं और उसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। इसी तरीके से हमें अपनी सभी पट्टियाँ तैयार कर लेनी है सिलाई लगाकर। इनको पट्टियों को हमें आपस में जोड़ना नहीं है, अलग-अलग ही रखना है। अब हमें इसमें चुन्नटें डालनी है। चुन्नटें आप इसमें किसी भी तरह की डाल सकती हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हम इसमें चुन्नटें डाल लेते हैं। हमें तीनों पट्टियों में अपनी अलग-अलग चुन्नटें डालकर तैयार कर लेनी है। अब ये देखिए, ये हमारा गोलाई वाला हिस्सा है एक तरफ का, जो हमारा ज़्यादा हिस्सा है उसमें हम पूरी फ्रिल में अपनी पट्टी को, फ्रिल की पट्टी को पूरे ऊपर तक हमें लगा लेना है। इसी तरीके से गोलाई करते हुए सीधी तरफ को हमें फ्रिल को रखना है। ये देखिए, इस तरीके से हमें ऊपर तक अपने फ्रिल को लगाकर तैयार कर लेना है। सबसे पहले चुन्नटें डालने के बाद आप फ्रिल माप लीजिए इस पर लगाकर कि ये पूरा है या नहीं, फिर उस फ्रिल को आप कम या ज़्यादा कर सकती हैं। हमें ऊपर से तीन इंच के करीब छोड़ देना है।
ये देखिए, ऊपर से हमने तीन इंच ये छोड़ दिया है प्लेन हिस्सा। अब दूसरे में हमने सिर्फ इतने हिस्से में फ्रिल लगाई है गोलाई से दो इंच ऊपर तक, ये देख सकते हैं आप। अब हमें इस फ्रिल को और कपड़े को इस तरीके से अंदर की तरफ को मोड़ देना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। फ्रेंड्स, हमें बड़े हिस्से में फ्रिल लगानी है, छोटे हिस्से में हमें थोड़ी सी ही गोलाई से दो इंच ऊपर तक फ्रिल लगानी है। अब हमें इसके ऊपर रखकर सिलाई लगा देनी है, कहीं से भी हमारा कपड़ा निकलना नहीं चाहिए। नीचे से आप देखते रहिए कि हमारा कपड़ा बराबर है या नहीं, उसके बाद सिलाई लगा लीजिए। यहाँ से गोलाई से अब हम इस साइड को सिलाई को अपनी ले लेते हैं। ये देखिए, ऐसे हमने सिलाई ले ली है। अब हम इसके ऊपर एक और सिलाई लगा लेते हैं। एक पैर की सिलाई हम इसके बराबर में और लगा लेते हैं ताकि हमारी पट्टी अच्छी तरीके से, फ्रिल हमारी अच्छी तरीके से सेट हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी तरीके से हमारी नीचे की गोलाई में फ्रिल लगकर तैयार हो गई है। ये अंदर से इस तरीके की बैठ रही है। अब अपनी दूसरी मोहरी को भी हमने ऐसे ही तैयार कर लिया है। अब हम इसका आसन मिला लेते हैं और आसन के ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। हमें अंदर की साइड सिर्फ एक ही सिलाई लगानी है। ये देखिए, अब हमें इसकी गोलाई में कट लगा लेने हैं और सब कपड़ा जिस साइड में हम सिलाई लगाएंगे उसी साइड में इसके नीचे हमें करना है। सबसे पहले हम कन्नी की सिलाई लगा लेते हैं एक, उसके बाद हमें एक पैर की एक और सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए, अब हम इस हिस्से को भी आसन पर सिलाई लगा लेते हैं। यहाँ पर ऊपर भी और अंदर भी ये हमने अपने दोनों हिस्सों पर आसन पर सिलाई लगा लेती ली है। अब हम यहाँ पर इसमें फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं पूरे ट्राउज़र में। इस तरीके से हमें सिलाई लगानी है इसमें। और फ्रेंड्स, इसमें हमें नीचे की साइड में डबल सिलाई लगानी है। अब ये हमारा लास्टिक का हिस्सा है, ऊपर का आसन नेफा, इसको हम नेफे को लास्टिक से माप लेते हैं और उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा हमें रखना है ताकि हमारी लास्टिक आराम से इसके अंदर पिर जाए।
ऐसे हमें चारों तरफ से इस नेफे को मोड़कर तैयार कर लेना है। अब हम ये दो इंच का हिस्सा हमने खुला रख दिया है नेफे का लास्टिक पिरोने के लिए। किसी भी चीज़ की मदद से आप लास्टिक को पिरो सकती हैं। हम यहाँ सेफ्टी पिन की मदद से इसको पिरो रहे हैं, जिससे ये बहुत आराम से पिर जाती है। और लास्टिक हमारी थोड़ी सी लूज़ है तो पिरोने में दिक्कत नहीं होती है। अब लास्टिक को एक दूसरे के ऊपर रख दीजिए और इसके ऊपर पक्की सिलाई लगा लीजिए। दो तीन सिलाई हमें लगानी है ताकि अंदर की तरफ जाकर हमारी लास्टिक खुले नहीं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स आप कितनी अच्छी तरीके से हमारी लास्टिक लगकर तैयार हो गई है। अब हम इसको खींचकर सेट कर लेते हैं और इसके खुले हुए हिस्से पर सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए, ये हमारी सिलाई लग गई है। अब हमें लास्टिक के बीच में बिल्कुल एक सिलाई लगानी है। इसको खींच लेना है हमें और उस पर हमें सिलाई लगानी है। इस सिलाई लगाने के वजह से हमारी लास्टिक मुड़ती नहीं है। देखिए कितना प्यारा सा हमारा ट्राउज़र बनकर तैयार हो गया है। ये पहनकर बेबी के पाँव में कुछ इस तरीके से आएगा डिज़ाइन फ्रंट में, जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। फ्रेंड्स, इसी तरह के और प्यारे प्यारे से हमने ट्राउज़र के डिज़ाइन और टॉप डिज़ाइन काफ़ी अपने चैनल पर डाले हुए हैं। बेबी के फ्रॉक डिज़ाइन भी डाले हुए हैं। आप वीडियो देख सकते हैं चैनल पर जाकर। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए और प्यारे प्यारे डिज़ाइन लेकर आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।